सो गाइस, एक और वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं दो air cooler के बारे में। सिम्फनी का एक तो ये वाला है जो कि है पिचहत्तर लीटर का और ये है 115 लीटर, यानी कि 75 और 115 लीटर। सुमो मॉडल है और दोनों का रिव्यू करेंगे। और आपकी डिमांड पर हम वीडियो लेके आते हैं, तो हमारी भी ये डिमांड है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। तो चलिए फटाफट रिव्यू करते हैं और आप लोगों की डिमांड पर ही ये वीडियो है, क्योंकि मैं वीडियो cooler के बारे में नहीं बना रहा था, मैं वीडियो ला रहा था वाई टी यानी कि यूट्यूब टेक्निकल जो इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में। तो चलिए इसका फटाफट हम रिव्यू करते हैं। ये है वन सॉरी सेवेंटी फाइव लीटर का है air cooler, सिम्फनी का है। कुछ इस टाइप का डिज़ाइन है, सुमो इसका मॉडल है और 75 लीटर का है। फ्रंट में यहाँ पर आइस बॉक्स है, यानी कि यहाँ से आप आइस या फिर वाटर डाल सकते हैं। और साइड में आपको यहाँ पर व्हील्स मिल जाते हैं, यहाँ पर चार व्हील मिलते हैं। यहाँ पर वाटर इंडिकेशन है, बट यहाँ पर लॉकिंग व्हील्स नहीं मिलते। ये वाला छोटा वाला मॉडल है, यानी कि 75 लीटर का है। और यहाँ ऊपर की साइड में आपको दो अलग अलग डायलर मिल जाते हैं। ये फर्स्ट वाला स्पीड का है, हाई, मिड और लो। और यहाँ पर है कूल, स्विंग, प्लस कूल और स्विंग वाला ऑप्शन। ये तीन अलग अलग मोड्स है। यहाँ पर ये तीन हाई, मिड और लो स्पीड है, थ्री स्पीड थ्री मोड। और यहाँ पर ये थ्री डी लोगो है सिम्फनी का। यहाँ पर इसका ये क्यू आर कोड भी है। बाकी हमने यहाँ साइड से ओपन कर रखा है, बाद में आपको बताएंगे। पीछे की साइड से आप देख सकते हैं हनीकॉम्ब पेड़ है, यहाँ पर ब्लू कोटेड हनीकॉम्ब है जो कि लॉन्ग लाइफ प्रोवाइड करती है। साथ ही साथ यहाँ पर है वाटर इनलेट वाला और यहाँ पर ओवरफ्लो वाला ऑप्शन दे रखा है। बाकी यहाँ पर इसका मॉडल है, जेन्युइन प्रोडक्ट है। और इस साइड से अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा और एक अच्छी कर्व शेप में डिज़ाइन बनी हुई है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आई प्योर टेक्नोलॉजी है, यहाँ पर फ़िल्टर लगा हुआ है जिससे कि आपकी जो air है उसको फ़िल्टर करने में ज़्यादा इजी रहता है, यानी कि डस्ट पार्टिकल्स अंदर नहीं जाएंगे। उसी के साथ साथ अब बात कर लेते हैं इसके अंदर वाले पार्ट्स की। तो अंदर से कुछ इस टाइप का डिज़ाइन है, फोर वे कूलिंग है और कुछ इस टाइप की अंदर से ये डिज़ाइन बनी हुई है। इसका मैकेनिज़्म यहाँ पर ये फ़ैन सिस्टम है, ब्लोअर सिस्टम नहीं है। और इसमें फाइव ये जो फ़ैन की जो पंखुड़ियाँ ये फाइव है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये फाइव है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो फ़ैन है वो नॉर्मल टाइप का फ़ैन है। ये जो इसका बेस है यानी कि जिस पर ये मोटर लगी हुई है, ये एक अच्छी चीज़ लगी है क्योंकि वाटर टैंक से काफ़ी ऊपर है, यानी कि जहाँ पर आप वाटर फिल करते हैं वहाँ पर ये नहीं है, यानी कि कोई सड़ने या फिर ख़राब होने या फिर कोई झटके लगने का बहुत ही कम चांस है इसके अंदर।
बाकी वाटर वाला जो सिस्टम है इसमें कुछ इस टाइप का दिया हुआ है, यानी कि सारी पाइपिंग यहाँ नीचे की साइड में लगी हुई है और यहीं से पानी आता है। आप देख ही सकते हैं यहाँ पर ये खांचे बने हुए हैं, यहाँ पर पाइपिंग नहीं है, सॉरी, यहाँ पर ये खांचे बने हुए हैं। पूरा वाटर ऊपर जाएगा, ऊपर से यहाँ पर फ्लो होता हुआ नीचे आएगा, यानी कि सभी साइड में एकदम इक्वली फ्लो जाएगा। ये एक अच्छी चीज़ है इस air cooler के अंदर। बाकी अब बड़े वाले की बात कर लेते हैं। ये है 115 लीटर का, इसमें भी वो सेम ही मैकेनिज्म है, थ्री स्पीड है और इसमें एक पाइप एक्स्ट्रा आपको साथ में मिल जाती है वाटर इनलेट के लिए। ये एक अच्छा चीज़ लगी है क्योंकि मार्केट से अगर हम पाइप्स ख़रीदते हैं तो भी इस टाइप का हाउसिंग साथ में नहीं आता है, आप अटैच नहीं कर सकते, जो कि इसमें एक अच्छी चीज़ है जो कि कंपनी खुद साथ में प्रोवाइड करवाती है। बाकी साइड वाला लुक बिल्कुल सेम ही है, बैक वाला लुक बिल्कुल सेम ही है, पूरा मैकेनिज्म, पूरा डिज़ाइन और सारा का सारा जो फीचर्स है वो सेम है। बाकी इसमें एक छोटा सा डिफरेंस है, वो है इसके व्हील्स के अंदर। यहाँ पर आपको ये लॉकिंग व्हील्स मिलते हैं, जिसको आप यहाँ पर लॉक करके रख सकते हैं। लॉक करने के बाद ये खिसकेगा नहीं, पूरा का पूरा लॉक हो जाएगा और यहाँ से ये अनलॉक भी आप कर सकते हैं। ये चीज़ इसमें एक थोड़ी सी डिफरेंस है बाकी लॉकिंग व्हील को लेकर। बाकी यहाँ पर सब कुछ मैकेनिज्म, डिज़ाइन सब कुछ सेम ही है, पूरा सिमिलर है। बाकी हाइट का यहाँ पर डिफरेंस है क्योंकि यहाँ पर वाटर टैंक का भी डिफरेंस है। ये है 75 लीटर का और ये वाला है, ये है 115 लीटर का। तो फिर ये छोटी सी रिव्यू था, छोटा सा वीडियो था, अनबॉक्सिंग ऑलरेडी था क्योंकि अनबॉक्स में वैसे कुछ था नहीं, क्योंकि air cooler का अनबॉक्स में वैसे कुछ नहीं होता, air cooler ही होता है, बाकी उसमें यूज़र मैनुअल वगैरह होते हैं। अब बात आती है वारंटी की। इसमें एक साल की आपको ऑन साइट वारंटी मिल जाती है। सिम्फनी एक सर्टिफाइड ब्रांड है, यानी कि लोगों को ज़्यादा विश्वास है सिम्फनी पर, और वैसे क्वालिटी भी अच्छी प्रोवाइड करवाता है ये ब्रांड। लॉन्ग लास्टिक है, लंबे टाइम तक चलेगा, अच्छी सर्विस देगा, आप बाय कर सकते हैं। और प्राइसिंग की बात करता हूँ तो अभी प्राइसिंग कुछ फ्लक्चुएशन होते रहते हैं, ऊपर नीचे होती रहती है प्राइस, बट यहाँ पर आपको ये लगभग तेरह से लेकर पंद्रह हज़ार के बीच में मिल जाते हैं। बट अभी प्राइस का कुछ फिक्स नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, जय हिंद।